नमस्ते, आज मैं शुरू कर रहा हूँ बिहार के महत्वपूर्ण राजवंश, और वह राजवंश है karnat vansh, जिसको सिमराव वंश भी कहते हैं, और देव राजवंश के अलावे इसको मैथिल वंश भी कहते हैं। यह राजवंश मिथिला का स्वर्णयुग स्थापित करता है, इसलिए मिथिला के स्वर्णयुग के रूप में इस वंश को जाना जाता है। और इसका जो समय है, काल है, दस सौ संतानवे से लेके तेरह सौ चौबीस, यानी एक हज़ार सत्तानवे टू एक हज़ार तीन सौ चौबीस में इनका काल, पूरा काल इनका यही रहा है, पीरियड यही रहा है। इसके बाद मैं आपको बतला रहा हूँ इनका क्षेत्रीय विस्तार, एक्सपेंशन, रीजनल एक्सपेंशन कहाँ तक हुआ था। तो पूरब में महानदी तक, पश्चिम में गंडक नदी तक, उत्तर में हिमालय और दक्षिण में गंगा नदी। यह इनका रीजनल एक्सपेंशन हुआ था। इनका क्षेत्र विस्तार, क्षेत्रा विस्तार जो था यहीं तक था, सीमित था। मैं आपको बतला रहा हूँ इनकी राजधानी के बारे में बतला रहे हैं। इनकी राजधानी बदलती रही है, ले, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण रूप में सिमरावगढ़ आता है। <clears throat> सब आ, सबसे पहला जो राजधानी थी उसका नाम नानपुरा है, जो चंपारण में है। नान्यदेव जो इसके संस्थापक थे, उनके द्वारा यह राजधानी स्थापित किया गया था। उस सिमरावगढ़ जो मुख्य राजधानी के रूप में जाना जाता है, यह नान्यदेव के समय ही स्थापित हुआ। नान्यदेव का शुरुआती राजधानी नानपुरा चंपारण था, लेकिन बाद में सिमरावगढ़ जो मुख्य राजधानी रहा वह अब वर्तमान में आपको नेपाल में पड़ रहा है, जिसको हम सिमौनगढ़ कह कहते हैं। बारह में है अवस्थित, प्रदेश संख्या दो है और नेपाल में यह अवस्थित है। तीसरी राजधानी थी भीट भगवानपुर, जो मल्लदेव के समय राजधानी थी। उसके बाद दरभंगा आता है, जो द्वितीय राजधानी के रूप में प्रसिद्ध हुआ। मुख्य राजधानी सिमरावगढ़ के रूप में बहुत प्रसिद्ध हुआ और द्वितीय राजधानी जो गंगदेव के समय राजधानी थी दरभंगा थी। यह द्वितीय राजधानी के रूप में यह जाना जाता है। क्यों? क्योंकि नानपुरा जो था वह बहुत ही अल्पकालिक था, यह जो नान्यदेव थोड़े दिन के लिए बनाए थे, बाद में उन्होंने सिमरावगढ़ में स्थापित किए और वह सिमरावगढ़ में दस सौ संतानवे में यह स्थापित किया गया। इनका किला है जिस पर अंकित है। इसका मतलब है कि उससे पूर्व कुछ दिनों के लिए यह नानपुरा को स्थापित किए होंगे, तो बहुत ही अल्पकालिक था। और तीसरी जो है भीट भगवानपुर मल्लदेव जो राजा थे वह खुद बहुत ही अल्पकाल के राजा थे, इसीलिए इनकी जो राजधानी थी बहुत अल्पकालिक रही है। मुख्य रूप से सिमरावगढ़ मुख्य राजधानी और द्वितीय राजधानी के रूप में दरभंगा इसीलिए कहा जाता है। आप लोग कंफ्यूज नहीं करेंगे क्योंकि number one two three four में आप सोचेंगे द्वितीय राजधानी क्यों यहाँ पर दे दिया गया है, तो इसीलिए दिया गया है क्योंकि मुख्य सिमरावगढ़ थी और द्वितीय जो है दरभंगा राजधानी रही गंगदेव के समय में। इसको कंफ्यूज नहीं करेंगे। आइए मैं आगे विस्तार से इसके बारे में बतला रहा हूँ। शासक इनके जो थे उस शासक बहुत सारे शासक नहीं थे, मुख्य रूप से सात शासक थे। लेकिन मैं ये बतलाना चाह रहा हूँ कि यह कहाँ से आए थे, यह क्या बिहार के ही थे या बिहार से बाहर के थे। इनके बारे में कई तरह की बातें उभर के आती है, लेकिन आप एक बात बहुत ही तार्किक और समयानुकूल लगता है कि दस सौ छिहत्तर में विक्रमादित्य द्वितीय जो थे, जो चालुक्य राजा थे, विक्रमादित्य द्वितीय जो चालुक्य राजा थे, उन्होंने उत्तर भारत में आक्रमण किया और उत्तर भारत में आक्रमण करने के तदुपरांत इन्होंने कई राजाओं को हराया, जिसमें सेन को हराया, ठीक है ना, मिथिला के राज राज क्षेत्रों को भी जीता, कनौज के क्षेत्रों को भी जीता। तो यह जो है इसके जो वह जब लौट गए विक्रमादित्य जो खष्टम थे, सिक्स सिक्सटीन थे, वह जब लौट के, के चले गए तो यहाँ के सामंत फिर से उभर गए और वह जो है सो मिथिला, कनौज और बंगाल में वह स्वतंत्र हो गए। तो लगता है कि विक्रमादित्य जो सिक्स सिक्स थे, वह जो आपको चालुक्य राजा थे, उनके साथ जो आने वाले लोग थे और यहाँ के लोकल लोग मिल कर करके यहाँ पर आपको मिथिला में शासन स्थापित किए। उसमें शासन स्थापित करने वाले नान्यदेव थे, जिनका पीरियड है दस सौ संतानवे से लेकर के ग्यारह सौ सैंतालीस तक यह स्थापित किए थे अपने साम्राज्य को। इनका किला मैंने आपको पहले भी बताया है, सिमराव में स्थापित किए थे। वैसे पहले में इनका नानपुरा आपको जो चंपारण में है, और यह किला पर अंकित तिथि है अठारह जुलाई दस सौ संतानवे ईस्वी। इससे सिद्ध होता है कि वह आपका उनका शासन था, इससे पूर्व भी रहा होगा। इसीलिए आपको मैंने आपको बताया था नानपुरा बहुत ही बहुत ही अल्पकालिक थी, क्योंकि उससे पहले सिमराव सिमरावगढ़ से पहले यह नानपुरा राजधानी रहा होगा। मैं आपको बतला रहा हूँ, यह नान्यदेव जो थे संस्थापक ही नहीं थे, प्रथम राजा थे और यह क्षत्रिय कुल थे। ये लगभग पचास वर्षों तक शासन किए। इन्होंने स्तंभ का निर्माण किया जो दस जुलाई दस सौ संतानवे उसमें लिखा हुआ। इसका मतलब है कि राजधानी जो सिमरावगढ़ की जो किला जो बना था जहां अंकित है अठारह जुलाई, उससे पूर्व का है, आठ दिन पूर्व का है। तो इन्होंने स्तंभ का निर्माण किया। अभी क्षतिग्रस्त अवस्था में है, लेकिन आज भी वह अवस्थित है। इनका साहित्यिक और सांगीतिक कार्य बहुत ही व्यापक हुए हैं। इन्होंने संगीत के क्षेत्रों में कई धुनों का निर्माण किया। संस्कृत के काम और सरस्वती हृदयालंकार ग्रंथ महर्षि में अपना ज्ञान दर्ज किया। और यह जो है मिथिला मिथिला में बहुत अच्छी आपको परंपरा के जनक के रूप में जाने जाते हैं। यह जितने भी वंशज हैं वह मिथिला के क्षेत्रों में बहुत अच्छा कार्य किए और जिससे मिथिला भाषी जो क्षेत्र, मैथिली जो भाषी लोग हैं, इनकी संस्कृति उच्च हुई इन कर्नाट वंशीय राजा के द्वारा। और इसीलिए इनका काल भी कहा जाता है स्वर्ण युग कहा जाता है। मैथिली भाषा के उत्थान में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। मैं आपको बता रहा हूँ इनकी उपाधि जो थी महासामंत सामंताधिपति, जो यह स्पष्ट करता है कि यह चालुक्य सेना के कमांडर रहे होंगे और यह इस क्षेत्र में दस सौ तिरानवे में आए होंगे और इस क्षेत्रों में अपना राज्य स्थापित किए होंगे। अंधरा ठाड़ी जो मधुबनी जिला में अंधरा ठाड़ी गांव है और आपको वहाँ पर एक शिलालेख में इनको नान्यदेव को नृप लिखा हुआ है। नृप मीन्स राजा होता है, इसका मतलब है राजा वो रहे होंगे। मंत्री इनके जो थे श्रीधर दास और और रत्नदेव थे। और ये आपको जान देते हैं वटुदास सेन वंश के महासामंत था और श्रीधर दास को महामंडलिक की पदवी प्राप्त थी। तो श्रीधर दास इनको बनाने में बहुत मदद किए थे नान्यदेव को और बहुत ही अच्छे मंत्री के रूप में जाने जाते हैं। मैं इसके बाद आ रहा हूँ मल्लदेव के बारे में। एक्चुअली आपको नान्यदेव के दो पुत्र थे, मल्लदेव थे और गंगदेव थे। मल्लदेव जो थे वह बहुत ही उनका शासन अल्पकालिक रहा है और यह जो है नान्यदेव आपको इस क्षेत्रों को लगता है दो भागों में बांट बट गया था। नान्यदेव के मृत्युपरांत यह दो क्षेत्रों में बट गया था। पूर्वी भाग का मालिक जो थे मल्लदेव थे, पश्चिमी भाग का मालिक जो थे गंगदेव हुए। और मल्लदेव का एक्चुअली मल्लदेव के बारे में बहुत कम जानकारी प्राप्त होती है, लेकिन मल्लदेव के बारे में आपको विद्यापति के पुरुष परीक्षा में इनकी चर्चा की गई है। मल्लदेव का एक अभिलेख है जो पीठ भगवानपुर में मिला है। पीठ भगवानपुर इनकी राजधानी भी थी और उसमें इनको श्री मल्लदेवस्य लिखा हुआ है। और इनके नाम पर कई गांव स्थापित भी हैं, आज भी हैं, जिसमें मलहर्द है, मलहनी गोपाल है, पूर्णिया के सीमा पर मलडीहा है। इसका मतलब है कि ये जो थे राजा थे, लेकिन यह जो थे अल्पकालिक थे। आपको जयचंद जो आपको हमने पहले बताया कन्नौज के राजा थे, उनके यहाँ भी यह कई महीने महीनों रहे थे, ठीक है। उसके बाद इनको आपको बता देते हैं गंधर्व गंधवरिया राजपूत। गंधवरिया राजपूत इन्हें बीज पुरुष के रूप में मानते हैं। मल्लदेव को बीज पुरुष के रूप में इनको मान, मानते हैं गंधवरिया राजपूत। इससे भी आ, बहुत बात स्पष्ट होता है कि ये वीर शासक थे और इनकी शासन अल्पकालिक होते हुए भी इनकी प्रसिद्धि थी। उसके बाद इनके जो भाई थे गंगदेव, जो कानूनी रूप से आपको यह आपको राजा हुए। इसमें इनका मंत्री श्रीधर दास और रत्नदेव की बहुत मदद इन्होंने की थी, जिसके कारण इन्होंने उत्तमोत्तम रीति से राजकाज किया था। इनका पीरियड है आपको ग्यारह सौ सैंतालीस से ग्यारह सौ सतासी तक, सत्तासी तक यह इनका पीरियड रहा है, राज्यकाल का पीरियड रहा है। यह राजस्व कर वसूलने के लिए परगनों में बांट दिए थे। ये एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को बहुत मजबूत किए थे। आपको बता देते हैं, आप परगनों को मुखिया और प्रधान का नियुक्ति किए थे और वह प्रधान की नियुक्ति जो है उसको आपको टाइटल दिए थे, चौधरी दिए थे और वह चौधरी के नाम से प्रसिद्ध हुए थे। और यह चौधरी आज भी आपको मिथिला क्षेत्रों में बहुत अधिक चौधरी मिल जाएंगे जो चौधरी टाइटल वर्ण किए हुए हैं। इससे साबित होता है कि उनके वंशज जो थे यह आपको गंगदेव द्वारा स्थापित चौधरी परंपरा से जुड़े हुए रहे होंगे। न्याय व्यवस्था में इन्होंने भी प्रचुर काम किया था, पंचायती व्यवस्था को मजबूत किया था और उस समय में भी पंचायती व्यवस्था को इन्होंने बहुत मजबूती से पालन किया था। इसके बाद इनको उपाधि दी गई थी गौर ध्वज। गौर ध्वज में गौर उस समय बंगाल का जो राज्य क्षेत्र था उसको गौर कहा जाता था और गौर जो शासन था आप जानते हैं, गौर विजय प्राप्त करने हेतु गौर ध्वज की उपाधि इनको मिली थी। मैं आपको बतला देता हूँ, आपको हर्षवर्धन के समय, इनसे पूर्व हर्षवर्धन के समय भी गौर राजा थे और वह गौर को उन्होंने पराजित किया था हर्षवर्धन। इससे स्पष्ट होता है कि आपको गौर वहाँ पर गौर राज्य था और गौर राज्य बहुत ही विशाल था और बहुत ही आपको बहुत बंगाल के बहुत सारे क्षेत्रों पर उनका अधिकार था और उनको हरा देना एक बहुत बड़ी बात थी, ठीक है ना। और गौर शासक में हर्षवर्धन के समय ही शशांक थे, जिनकी जिनके बारे में आप जानते होंगे। तो वह शशांक के वंशजों को उन्होंने हराया था और इसलिए उनको गौर ध्वज की उपाधि मिली थी। एक बहुत बड़ी उपाधि थी कि आपको मिथिला के आपको जो शासक karnat vansh के शासक गंगदेव थे उन्होंने गौर राजा को हराया था। यह एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी जो वह उपाधि से गौर ध्वज से इसीलिए सम्मानित किए गए। यह बहुत बड़ी है, परीक्षाओं में खूब पूछे जाएंगे, इसको आप ध्यान रखेंगे। मैं अब आ रहा हूँ उनके गंगदेव के बाद नरसिंह देव हुए, जो मिथिला और नेपाल के बीच में जो खटपट हुई थी उसी समय हुई थी उनकी। बंगाल के सेन शासकों से सेन शासकों से भी इनका टकराव हुआ था, जिसमें उन्होंने तुर्क से मदद लिया था और बख्तियार खिलजी जो बिहार में अभियान किए थे, आक्रमण किए थे, उनको नजराना तक पेश किए थे। मैं आपको बतला रहा हूं कि नरसिंह देव का जो पीरियड था ग्यारह सौ सतासी से बारह सौ पच्चीस था। उसके बाद जो है राम सिंह देव हुए। एक्चुअली गंगदेव के बाद जो है सो नरसिंह देव हुए और नरसिंह देव के बाद है राम सिंह देव हुए, जो आपको बारह सौ पच्चीस से आपको बारह सौ छिहत्तर तक इनका राज्यकाल रहा है। इन्होंने पटवारी सिस्टम का ये विकास किया था। पटवारी सिस्टम टैक्स को और एडमिनिस्ट्रेशन को कंट्रोल करने के लिए इन्होंने पटवारी सिस्टम को डेवलप किया था, विकास किया था। मैं आपको बतला रहा हूँ इन्हीं के समय में आपको आपको बौद्ध भिक्षु जो थे, तीर्थयात्री जो थे, आपको आए थे धर्मस्वामी। धर्मस्वामी जो थे तिब्बत के थे, वह नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ने गए थे और वह लौटे तो इनके ही आपको जो राजधानी थी वह राजधानी सिमरावगढ़ में थी, इसी में आए थे। उन्होंने कई तरह की बातों को चर्चा किया है, जिसमें उन्होंने यह चर्चा किया है कि तुर्क सेनापति तुर्क तो से तुर्क, तो से तुगड़िल, तुगड़िल और तो से तुगुण, तुर्क जो ये थे सेनापति थे, उनका नाम तुगड़िल तुगुण तुगुण था। तो यह आपको तुर्क, तुगड़िल, तुगन, तो यह ध्यान रखिएगा, तो तो का ध्यान रखना है। और इन्हीं के पीरियड में आए थे, नरसिंह देव के समय आए थे। वह असफल अभियान किए लेकिन उनको सफलता नहीं मिली। आ, आपको यह जो सॉरी उसमें राम सिंह देव के समय आए थे और राम सिंह देव ने उनको बैरन लौटा दिया था। इसका मतलब है कि वह अभियान जरूर किए, लड़ने का अभियान किए, चढ़ाई भी किए, लेकिन असफल रहे। राम सिंह ने उनको बैरन लौटा दिया था। इसकी चर्चा धर्मस्वामी तिब्बत भिक्षु ने अपने अपने यात्रा वृत्तांत में इसकी चर्चा किया है। मैं उसके बाद आपको एक चीज़ और बतलाना चाहता हूँ। राम सिंह देव के समय साहित्यिक योगदान की भी चर्चा बहुत प्रसिद्ध है, क्योंकि श्रीधर आचार्य ने अमर कोश की टीका लिखे थे।
श्रीधर आचार्य अमर कोश पर टीका लिखे थे और यह एक बहुत बड़ी उपलब्धि थी। और मैंने आपको बतलाया ही कि धर्म स्वामी तिब्बती भिक्षु इसी समय आए थे। उन्होंने बहुत सारी यहाँ के ऐश्वर्य, यहाँ के आ, सारी चीज़ों का बड़ा ही विस्तार से, आ, बड़ा ही मनोरम ढंग से इसको चर्चा किया है, खास करके सिमरावगढ़ की चर्चा किया है। सिमरावगढ़ की चर्चा में उन्होंने बहुत सारी बातों को विस्तार पूर्वक बताया है। मैं उसके बाद राम सिंह देव के बाद शक्ति सिंह आए और शक्ति सिंह को शक्र सिंह भी कहा जाता है, जो बारह सौ छिहत्तर से बारह सौ छियानवे तक इनका पीरियड रहा, बीस वर्ष का पीरियड रहा। लेकिन यह अत्याचारी थे, निरंकुश थे। और दूसरी बात है कि इसके शासन के कारण सामंत लोग काफ़ी परेशान हो गए थे, इसीलिए सामंत लोगों ने आपको एक समिति बनाई थी। यह ध्यान रखिएगा, सामंत ने समिति बनाई थी। सौ सौ का ध्यान रखना है। किनके पीरियड में? आ, आ, शक्ति सिंह वो भी सौ है, तो शक्ति सिंह और उस उनका दूसरा नाम भी सौ से है, शक्र सिंह। तो शक्ति सिंह, शक्र सिंह और आपके इनके जो सामंत है उन्होंने सौ सामंत है, सौ से समिति इन बनाई थी। क्यों बनाई थी? इनकी निरंकुशता के विरुद्ध में। अब मैं आपको बतला रहा हूं कि इनका जो पुत्र था hari singh deva था, वह अभी अल्प वयस्क था, जिसके कारण मंत्री परिषद का शासन था। बाद में hari singh deva जो बहुत ही प्रसिद्ध राजा हुए इस काल के, वह जो हैं आपको आपको बहुत सारे चीज़ों का विकास किए हैं। जैसे इनकी उपाधि थी कर्णाट वंशोद्भव शत्रु जेता hari singh deva महाराज। यह रियली में कर्णाट वंश के उद्भव में इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। और इनके संधि विग्रहिक जो थे देवादित्य थे। मंत्री इनके दो थे, बहुत प्रसिद्ध मंत्री थे। एक मंत्री जो थे वीरेश्वर थे और दूसरे मंत्री जो थे वह थे चंडेश्वर चंडेश्वर ठाकुर जो थे, जिन्होंने राजनीति रत्नाकर की रचना किए थे। राजनीति रत्नाकर की रचना किए थे। यह बराबर परीक्षाओं में पूछा जाता है, इसको ध्यान में रखेंगे। और दूसरे में इन्होंने वागमती वागमती जिसको व्याघ्रमती भी कहा जाता है और जिसको आपको वागमती भी कहा जाता है और अपभ्रंश में आजकल बागमती कहा जाता है, उस उसके तट पर तुला पुरुष किया था। यह तुला पुरुष इतिहास में बहुत कम लोग करते हैं और वह तुला पुरुष किए थे किया था यह मंत्री चंदेश्वर ठाकुर। तो चंदेश्वर ठाकुर से संबंधित बातें जरूर पूछी जाती है। किनके समय के मंत्री थे? तो हरिसिंह देव के समय थे। और बागमती नदी के, जिसको बागमती कहते हैं, पहले व्याघ्रमती कहा जाता था, तो वह आपको तुला पुरुष किए थे आपको चंदेश्वर ठाकुर, जिन्होंने राजनीतिक रत्नाकर नाम के पुस्तक की रचना किया था। यह हरिसिंह देव के समय ही आपको पंजी प्रथा का विकास हुआ। मैथिल ब्राह्मणों में आज भी शादी से पूर्व पंजी आपको पंजी प्रथा से के बाद ही जो पंजीकार लोग, जिनका नाम होता है पंजीकार, जो आपको हजारों वर्षों का इतिहास वो लोग रखते हैं और मिलान करते हैं कि समगोत्रीय नहीं हो, एक गोत्र दूसरे गोत्र से मिले नहीं, तो सात जनरेशन, किसी की शादी हो रही उसके सात जनरेशन में समगोत्री नहीं हो, एक ही गोत्र के नहीं हो, और इस सब को मिलान कर करके वह आपको सिद्धांत जिसको कहते हैं, मिथिला क्षेत्र में इसको सिद्धांत कहा जाता है, सिद्धांत के तदुपरांत ही शादी होगी। जब तक सिद्धांत में अगर समगोत्रीय हो जाएंगे तो शादी नहीं होती है। तो यह पंजीकार लोग करते हैं और यह पंजी व्यवस्था जो है इन्होंने शुरुआत किया था। एक बहुत अमूल्य धरोहर है, आपको पूरे विश्व में ऐसी व्यवस्था कहीं आपको नहीं मिलेगी, इसलिए इसकी बारे में आपको निश्चित ही पूछा जाएगा, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, निश्चित पूछा जाएगा। पंजी प्रथा और जी पंजी प्रथा में जो इसकी व्यवस्था करने वाले जो लोग होते हैं उसको पंजीकार कहा जाता है। हर क्षेत्रों में आपको पंजीकार मिल जाएंगे और वह जो है सो लड़का लड़की के पुराने वंशजों को मिलान किया जाता है कि समगोत्रीय हैं या नहीं है। अगर वह समझिए कि चलान दे दिए, मीन्स वह आपको एश्योरेंस दे दिए, वह स्वीकार दे दिए, तो उसके बाद ही शादी होगी, अन्यथा नहीं होगी। तो यह जो है एक बहुत अच्छी परंपरा को इन्होंने जनरेट किया था। और वैसे यह जो है इसका आपको ये कुलीन प्रथा की व्यवस्था आपको बंगाल में इसका श्रेय बल्लाल सेन को जाता है। सेन वंश के राजा थे, उनको बंगाल में इसको बढ़ाने का श्रेय बल्लाल सेन को जाता है, जिसकी इस कुलीन प्रथा की स्थापना बल्लाल सेन ने बंगाल में किया था। मैं आपको बतला रहा हूँ इस पंजी प्रथा के विकास में इनके मंत्री सूर्यकर ठाकुर, सूर्यकर ठाकुर जो है बड़ी इनकी मदद किए थे और यह आज भी परंपरा जारी है, बिना सिद्धांत की शादी नहीं, सौ से सिद्धांत तदुपरांत शादी। तो यह एक बहुत बड़ी बात है। आप इसके इनका जो योगदान है बहुत बड़ा योगदान है, संस्कृत साहित्य में भी बहुत बड़ा योगदान है। मिथिला इस जो है स्मृति का प्रधान हो गया था, स्मृति का प्रधान केंद्र मिथिला बन गया था। मैथिली की प्रथम पुस्तक की रचना की गई जिसको वर्ण रत्नाकर कहा जाता है, और वर्ण रत्नाकर जो है ज्योतिरीश्वर ठाकुर द्वारा यह रचित है, इसको ध्यान में रखिएगा। ज्योतिरीश्वर ठाकुर द्वारा यह रचित आपको है, यह यह एकदम ध्यान रखिएगा। ज्योतिष ज्योतिरीश्वर ठाकुर द्वारा रचित वर्ण रत्नाकर बहुत प्रसिद्ध पुस्तक है। यह भी आपको विभिन्न परीक्षाओं में, विशेष करके बिहार से संबंधित परीक्षाओं bpsc में तो निश्चित ही पूछा जाएगा, इसको ध्यान रखिएगा। मैं आपको बतला रहा हूँ राजा हरिसिंह देव बहुत ही अच्छे काम किए, मिथिला संस्कार और संस्कृति में इनका अपूर्णीय योगदान है, जो आज भी वह परंपरा चल रही है। मिथिला का जो सांस्कृतिक रूप से बहुत ही विकसित क्षेत्र माना जाता है, इसके प्रेरणा स्रोत जो है हरि सिंह देव हैं। मैं आपको बतला रहा हूँ ये राजा हरि सिंह देव जो गयासुद्दीन तुगलक तुगलक वंश के राजा थे, बंगाल अभियान में आए थे और बंगाल से लौटने के बाद में इनको सिमराव गढ़ के बारे में इन्होंने सुना था। तो इन्होंने सोचा कि भाई क्यों नहीं सिमराव गढ़ पर आक्रमण किया जाए, जबकि सिमराव गढ़ जो आज नेपाल में है जंगलों से घिरा हुआ क्षेत्र था। तीन दिन इनको जो है लग गया केवल जंगल की सफाई करने में, और तब जा कर के सिमराव गढ़ पर आक्रमण किए। इन्होंने देखा, हरसिंह देव देखा कि यह जो हम इससे जीत नहीं पाएंगे, बहुत मार काट होगी और हमारे बहुत सारे सैनिक जो हैं मारे जाएंगे, लोग बहुत परेशान होंगे, तो चलो सबको ले करके इन्होंने काठमांडू की ओर चल दिए। तो यह जो है काठमांडू की ओर चल दिए। तो यह आपको बता दें हैं गयासुद्दीन गयासुद्दीन तुगलक तीन दिन के बाद जंगलों को सफाई करने के बाद, जबकि यह लड़ते तो जीत सकते थे, क्योंकि इनके आपको दुर्ग था, बहुत ही मजबूत दुर्ग था और नौ आपको दीवारें और इनके आपको चारों तरफ आपको पोखरा की तरह इन्होंने बना दिया था, चार दीवारी बना दिया था, जिसमें ये सुरक्षित रह सकते थे और जीत सकते थे। लेकिन तथापि इन्होंने खून खराबा से बचते हुए बचाते हुए इन्होंने काठमांडू की ओर चल दिए। और इन्होंने जब काठमांडू की ओर चल दिए तो कामेश्वर झा नाम के इनके मंत्री थे। कामेश्वर झा जो इनके मंत्री थे उनको उन्होंने अगला राजा नियुक्त कर यह आपको काठमांडू की ओर चल दिए। और यही जो आपको राजा जो हैं आपको कामेश्वर झा जो राजा बने, ओइनवार ओइनवार वंशज जो है की स्थापना यही कामेश्वर झा ने किया था। ओइनवार, जो आगे हम अगले वीडियो में ओइनवार वंश के बारे में आपको बतलाएंगे। चलिए मैं आपको बता रहा हूं, जब ये काठमांडू की ओर प्रस्थान कर रहे थे उसी समय इनके पुत्र जगत सिंह देव ने भक्तपुर नायक की विधवा राजकुमारी से विवाह किया था। मैं आपको बता रहा हूं कि वहाँ पर काठमांडू में जाने के बाद इन्होंने तीन सौ वर्षों, इनके और इनके वंशज तीन सौ वर्षों तक शासन किए हैं। यह एक बहुत बड़ी बात है। और यहाँ पर जो है इन्होंने मल्ल राजवंश की स्थापना किया नेपाल में, काठमांडू में। आज भी आपको वहाँ के जो आपको पशुपतिनाथ मंदिर है वहाँ पर आपको जो पुजारी होते हैं वह इसी से इससे संबंधित ही लोग आपको पुरोहित होते हैं। तो आप इससे समझ सकते हैं कि कहीं न कहीं काठमांडू और नेपाल में जो राजवंश या जो व्यापक जो क्षेत्र हुआ उसमें मिथिला का बहुत बड़ा योगदान है। और इन लोगों ने मैथिली भाषा को, मल्ल राजवंश ने मैथिली भाषा को बहुत ही आगे बढ़ाया है। और आपको बता देते हैं कि आज भी मिथिला कल्चर की स्पष्ट छाप आपको काठमांडू और नेपाल तक आपको दिखाई पड़ेगी। मैं आपको बतला रहा हूँ इनके वंशज जो हैं सो यहाँ पर जो रह गए उसमें चंपारण के क्षेत्रों में पृथ्वी सिंह देव और उसके बाद मदन सिंह देव अपना आधिपत्य कायम किए। सहरसा और मधेपुरा में सर्व सिंह देव आपको अपना आधिपत्य आपको जमाए रखे। मैं आपको बता रहा हूँ इनके सांस्कृतिक योगदान जो है इस पूरे राजवंश का सांस्कृतिक योगदान बहुत है, साहित्य में, स्थापत्य में और अन्य चीज़ों में भी इनका बहुत ही योगदान है। मैं बार बार कहना चाहूँ, मैथिली भाषा के समृद्धि में बहुत बड़ा योगदान है और मिथिला का जो क्षेत्र है सांस्कृतिक रूप से बहुत ही आगे है, तो उस आगे बढ़ाने में इन वंशज karnat vansh का बहुत बड़ा योगदान है। उसके बाद जो है ओइनवार वंश आया, जो इनके बाद वाले जन जो वंश हैं, जो कामेश्वर झा को जो इनके मंत्री थे उनको उन्होंने बनाया था, राजा बना करके चले गए। तो ओइनवार वंश के लोग भी मिथिला की संस्कृति को बढ़ाने में अभूतपूर्व योगदान दिए थे। मैं आपको बताता हूँ, सांस्कृतिक योगदान में शिलालेख में तिरहुत स्क्रिप्ट में नरसिंह देव के समय में तिरहुत स्क्रिप्ट की कई शिलालेख पाई गई है। नव न्याय स्कूल की स्थापना में इन लोगों का बहुत बड़ा योगदान है, जिसके प्रणेता गंगेश उपाध्याय थे और इन्होंने ही नव्य न्याय स्कूल की स्थापना किया। नव्य न्याय जो है संस्कृत से लेकर के आपको दर्शन शास्त्र का एक बहुत ही अद्भुत और अनोखा शास्त्र है, जिसमें दर्शन शास्त्र की पूर्ण रूपेण व्याख्या की जाती है। और यह नवन्याय स्कूल की स्थापना में गंगेश उपाध्याय द्वारा जो स्थापित यह नव्य न्याय स्कूल था, वह अठारहवीं शताब्दी तक यह आपको कंटिन्यू रहा। इसका मतलब है कि नवन्याय की जो जड़ें यहाँ पर मिथिला में जो स्थापित हुई, वह आज भी उसकी परंपरा का आप कई विद्वानों में देखेंगे और विद्वान कई विद्वान भी पैदा हुए इस नवन्याय के द्वारा। मैं आपको आगे बतला रहा हूँ सिमरौगढ़ और सिमौनगढ़ और सिमरौनगढ़ जो इनकी राजधानी थी, प्रमुख राजधानी थी, मुख्य राजधानी के रूप में जाना जाता है। वहाँ रनिवास कॉम्प्लेक्स में आपको कई चीज़ें हैं, जैसे रनिवास मंदिर, राम मंदिर, जिन रनिवास महल, राम जानकी मंदिर और महल सराय के अलावे आपको वहाँ पर स्तंभ जो आपको इनके द्वारा स्थापित किया गया था नान्यदेव के द्वारा, वो भी आपको स्तंभ आपको मिलेंगे। तोरण द्वार पर बहुत ही अच्छी कलाकृति मिलती है, वो भी देखने को मिलेंगे। अन्य कई मंदिर भी आपको देखने को मिलेंगे। कंकली माय वहाँ का बहुत प्रसिद्ध स्थान है, बारह सौ तिरासी ईस्वी में स्थापित किया गया था और वह जो बारह सौ तिरासी जो आपको वर्ष है, वह घंटा जो आपको बजाया जाता है, घड़ी घंटा आप देखे होंगे, घंटा उसी घंटा पर वह अंकित है।
इसके अलावे इन लोगों का है सूर्य, विष्णु, गणेश, उमा, महेश्वर, सभी की मूर्तियां मधुबनी से लेकर के आपको दरभंगा और तिरहुत, जिसको उस समय तिरुभुक्ति कहा जाता था, जो आजकल तिरहुत अपभ्रंश में आ गया है। तिरहुत मुजफ्फरपुर कमिश्नरी का हेडक्वार्टर है। वहाँ तिरहुत क्षेत्रों में भी कई पाषाण मूर्तियाँ पाई गई है, जो बहुत ही अनोखा है और कहीं न कहीं पाल वंश से जुड़ाव दिखता है, दृष्टिगोचर होता है। इसलिए क्योंकि पाल वंश में जो स्थापत्य कला का जो एक नई पहचान पूरे विश्व में दिया था, उसकी पहचान की और अनोखा और अद्भुत अतुलनीय योगदान आपको karnat vansh ने दिया और यह मिथिला की बहुत बड़ी आपको यशस्वी कृति माना जाएगा। मैं आपको बतला रहा हूँ, इसी समय तिब्बत के भिक्षु जो थे और आपको तीर्थयात्री थे धर्मस्वामी, जो बारह सौ छत्तीस में आपको इस सिमरावगढ़ में आए थे और यह नालंदा विश्वविद्यालय जो आपको वहाँ से पढ़ करके लौट रहे थे तो सिमरावगढ़ में आए। सिमरावगढ़ में उन्होंने कई बातों की बहुत ही विस्तार में चर्चा किया। उनकी कला, संस्कृति, न्याय व्यवस्था, प्रशासन सभी पर इन्होंने खूब कलम चलाया है और काफ़ी बातें जो अन्य लोगों को मालूम नहीं है उन्होंने बतलाया है। तो यह एक बहुत बड़ी बात है जिससे हम लोग जो मध्यकालीन भारत और विशेष कर करके जो मिथिला कल्चर की बहुत अच्छी जानकारी मिल पाती है। तो यह हम लोगों को इस तीर्थयात्री धर्मस्वामी से हम लोगों को पता चलता है। या एक बात और आपको बता देते हैं कि यह धर्मस्वामी नालंदा विश्वविद्यालय से पढ़ के लौट रहे थे, तो इसका मतलब है कि नालंदा विश्वविद्यालय उस समय तक बहुत ही अच्छे ढंग से काम कर रहा था। तो यह आपको इससे पता चलता है। और यह जो आए थे आपको राम सिंह देव के सिमरावगढ़ किला में वह रहे थे और इनका बड़ा आदर भाव किया गया था राजा राम सिंह के द्वारा। मैं आपको पहले भी हल्का चर्चा किया हूँ कि इनका जो है आपका डाउनफॉल जो है, पतन जो है, वह केवल और केवल तेरह सौ चौबीस ईस्वी में आपको गयासुद्दीन जो तुगलक थे वह बंगाल को जीत करके लौट रहे थे तो उनको सिमरौन गढ़ के बारे में पता चला। तो वह उस जंगल में, क्योंकि आ, मैंने आपको कई बार बताया है सिमराव गढ़ जिनको कई नाम से जाना जाता है, तो सिमरौनगढ़ के रूप में भी जाना जाता है। यह इनके बारे में पता था तो यह जंगल में जा करके, क्योंकि यह जंगली क्षेत्र है और उस जंगली क्षेत्रों में जा करके तीन दिन इनकी सेना को लगा, जंगल को साफ करते हुए गए और तब जा करके ये किले पर विजय प्राप्त किए। किला को छोड़ करके, क्योंकि यह युद्ध नहीं चाहते थे, शांतिप्रिय और साहित्यिक सांस्कृतिक राजा थे। इन्होंने राजा हरसिंह देव जो हैं सो वहाँ से अपने लोगों को ले करके अपनी जनताओं को सुरक्षित करते हुए वह काठमांडू चले गए और वहीं पर वह काठमांडू जब वहाँ गए तो आपको बता देते हैं इन ये और इनके वंशज जो है मल्ल राजवंश की स्थापना किया, जो आपको तीन सौ वर्षों तक आपको वह चलता रहा यह शासन। और एक बात और हम आपको बता देते हैं कि इन्होंने कामेश्वर झा को जो इनके मंत्री थे उसको राजा घोषित करके वह चले गए, जो कामेश्वर झा ओइनवार वंश के स्थापना के श्रेय पुरुष के रूप में रहे, जनक पुरुष के रूप में रहे। चलिए, तो आज मैं यहीं तक आपको बतला रहा हूँ, आगे ओइनवार वंश पर चर्चा करूँगा। जय हिंद।